पार्ट फोर के स्टार्टिंग में हम लोग देखते हैं कि गोयान अपने रूम में आती है और फिर लिंग जोई के साथ जो मॉमेंट उसने स्पेंड किये थे उसे याद करके अपनी कहानी लिख रही होती है तब अचानक से लाइट चले जाती है कुछ सेकंड के बाद जब लाइट आती है तो वह अपना लैपी ओन करके देखती है तो उसने जो भी काटूंस बनाए थे वह सारे डिलीट हो चुके थे क्योंकि वह सेव नहीं कर पाए थ तो अब खवास Quality कई ऊसका फ्रेंड पर पींग्जोई का चोटाब है यहीं पसंद करता है और वह से इसे लिए परिंडिशिप किया है वह से घर चोड़ने के लिए आता है तो जो गोजाइनर यादर वह देख लिए को तो पसां करती है लेकिन वो कुछ दिन से मिसिंग है तिसलिए उसके पैरेंट बोल रहे हैं कि उसके छोटे बाई के बारे में सिरियसली सोचने हैं स्CE medic다는 को से में काम करते कफ़ी करते काफी हो जाता हुएं आधार लिक्जाँ जर कि यह जाता है। लिंग्जोई को देखकर कि वो थोड़ा से रिलाक्स होती है वोसे पूछती है कि तुम यहां क्या कर रहे हो इस टाइम तो लिंग्जोई बोलता है कि बहुत हो रहा था इसलिए सोचा कि थोड़ा बाहर वॉक कर लेता हूं लोग अपने रूम में जाते हैं गोयन बहुत सारी लेकर के आ रही थी लिंग्जोई बोला कि तुम हमेशा नूडल सी क्यों खाती हो तो गोयन बोलती है क्योंकि यही सबसे इजी टू कूक होता है लिंग्जोई बोलता है कि छोड़ो मैं तुमारे लिए बना देता हूं डिनर बहुत ही टेस्टी और टेम्टिंग सा डिनर र आई जाती जुझे प्रिंगे जाता है वहां जो जाता है वो गोयन का वाहर ठांगाा हुआ है कि कहुंत इसकर बाद जुझे लेने के लिए अंसमeline बॉंड को बोलता है क्योंकि वो पर एक अपिसे दालवा दने के लिए चूका है और गैकर कि यहाहाऌन जो जाती है मतलई ह जब खुश हो जाती है लिंग जो बोलता है कि अपने रूम में जाती है तो देखती है कि छोटे से लाप टप के जगा बहुत बढ़ा असा लैपी का पूरा सेट अप ही है वह तो खुशी से पागली होने लगती है उसे देख करके उसे पूस्ती है कि तुम्हारे पास इतने कैसे कैसे आए लिंग जो बोलता है कि मैं रैंडम ले लॉट्री के टिकट्स चूज कर रहा था उसमें मैंने यह जीते हैं तो यह सुनकर गए खुश हो जाती है काफी जादा फिर लिंग जो उसे काड देता और बोलता है कि इसमें कुछ बचे हुए पैसे हैं इसे तुम रख देता है लेकिन जो को अफिस के मैनेजर को पसंद करती है बोलती है कि जैलसी से और उसका उसका बौइफंट फ्रेंड ती वो उसके बारे में काफी सिधा बोलने लगती है लड़कियों कि क्या प्रॉब्लम होती है समझ में नहीं आती है अपने अच्छी दोस्त के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए यार फिर वो बोलती है कि अच्छे चलो हम लोग चेक करते हैं आज हम लोग उसके घर जाएंगे और देखते हैं कि क्या मैटर है अप लोग मुझे बताओ कि आप लोग के साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपके क्लोज फ्रेंड नहीं आपके पीछ पीछे इस तरीके साथ के बीचिंग की हो वो भी किसे एक लड़का या लड़की के लिए हम लोग देखते हैं कि वो लोग जखाकर के कया आज हम लोग तोर पाटी करने के लिए चलेंगे मेरी तो टालने कि कोस्षिस करती है लेकिन कि लोग विए बहीं भी बोलति है कि कि jau और फिर बीज़ को इसक मेनेजर दों को उपके हैं तो प्रेंज अन्ज को उन लुग तो देखती है लिंग जोई पूरा अच्छे से रेडी वेडी हो करके पूरा टेबल पर फूट बूर्ट सजा करके बैठा हुआ है जितनी लड़की लोग आई थी वो लोग तो देखकरके इंप्रेस्ट और सॉक दोनों हो जाती है इसके पाद वो लोग लंच करने के लिए ब पूसती है कि तुमने तो कहा थे कि तुम्हारा बॉइफंड फॉरेंड में रहता है तो लिंग जो बोलते हैं मैं अभी ही वापस आया हो मुझे नहीं लगता है कि हमें अपनी पॉर्सनल मैटर ओफिस के लोगों से डिसकस करने की जरूरत है इसके बाद लिंग जो है सब के लिंग जो के पास आती है और बोलती है कि यह सब करने के क्या जरूत है मैंने तुम्हें चुपने के लिए बोला था तो चुप चुप चले जाते लिंग जो बोलता है कि तुम्हारे को वर्सकर्स तुम्हें जान बुश करके परिशान करने के लिए असा कर रहे थे और यह तो गोयन भोलती है कि मैं आंक indra कर सकती यह ज्यादा आसान ता मुझे तो पांस इटनने थाुटि नहीं है , पुसक्ष कर सके 강ारा उलिए कि रहां प्रमान व से यह कोुझ देखर इत्या है , पर टूण रहंदी क्या है , disagree .... कि यह your मेरे पैसे थोड़ी थे वह जो भी करें इसके बाद कुछ दिर्व बाद स्टोडी लिखने के बाद जब अपने रूम से बाहर निकलती है तो देखती है कि लिंग जो यह लैपटॉप पे कुछ काम कर रहा है वह उसे जाकर के देखती है तो लिंग जो से समझाता है कि तुम हो गुर्ण gesprochen और तो अब भी गुस्ता हो तो गयान बोलती है मैं गुस्ता हो पर उसे पूस्ती है कि तुम क्या कर रहो कुछ्छ मेंने जोड़ना है ति म करें देख़ो व् ze तुम प्रोजेक्ट बना रही हो और अगर जो बंद हो जाते हैं फिर ओन करने के बाद यह आटोमैटिक सेव कर लेता है तो यह देखर कि गोयन काफी खुश हो जाती है और बोलती है कि अच्छा तुम्हारी हरकती देखर कि अब मुझे समझ में आ रहाते हैं तुम हैकर हो तो लिंग जो बोलता है तुम ज्यादा नहीं बाद करके वह गोयन को फोटो भेजता है जब फोटो देखती है तो दोड़ती है वह वापस आती है वह कोई और नहीं के फ्रेंड यो यो थी उसकी फ्रेंड पूसती है कि आखिर है को और यह तुम्हारे साथ क्यों रह रह रहा है गोयन बोलते हैं बहुत लंबी कहानी है म लेकिन लिंग्जोय को तो जलन हो रहा था वह उसे बोलता है कि चलो मुझे बात करना है तो तुम मेरी हेल्प कर दो यह सुन करके उसके फ्रेंड सॉक्ट हो जाती है कि उसको नहाने में गोयन क्यों हेल्प करने के लिए जाएगी गोयन बोलती है ऐसा कुछ नहीं है जैसे तुम सोच रही हो फिर गोयन लेकर वाश्रूम में जाती है उसके फ्रेंड इमेजन करने लगती है कि लिंग्जोय क्या करने वाला वाश्रूम में वह दौड़ करके जाती है देखने के लिए तो गोयन बस उसका हेल्प कर देथी तो फिर वह वापस लौट आती है रात में गोयन अपने फ्रेंड को सारी बात बताती है कि किस तरीके से किस कंडिशन में लिंग्जोय उसके साथ रह रह रहा है तो उसकी फ्रेंड बोलती है तो बिल्कुल फिल्मी कहानी है तुम शूर कि उसको पसंदने करती है तो गोयन बोलती है कि इसका गर्फिंड हो गी है फिर तो यहीं बोलती है तुमने उस लड़के को इंट्रड्यूस कराया है तो फिर लाश्ट में जाने के लिए देडी हो जाती है और लिंग्जो से मिल करके उसके पैरेंट काफी ज्यादा एंप्रेस होते हैं इसके बाद वो लोग तीनों साथ में ड्रिंक करने के लिए जाते हैं वहां पर गोयन बहुत जादा ही ड्रिंक कर लेती है और किसी को पता नहीं होता है कि अधिर गोयन को तो अंदर ही अंदर बुरा लग रहा था उसे ऐसा फील हो रहा था जैसे कि कोई उ बोलते हैं और प्यार से लिंग जोड़े को देखती है कि ये भी मेरा है तो उसके फ्रेंड जाती है कि वो पसंद करने के लिए और तुम लोग दोनों हैपिली रहना तब यह चानक से टाइम पर ध्यान जाता है तो उसे आद आता है वह दोरते वे बाहर निकलती है तो लिंग complete करने के लिए office में जाती है काफी रात हो गया था और उस समय office में कोई नहीं था कोई उस दिर बाद सारा काम complete करने के बाद जब निकल जी होती है तो उसे लगता है कि office में कोई है तभी अचानक से वहाँ पर उसका manager आ जाता है गोईन वहाँ से भागती है और खीच करके एक थपड लगा देती है manager को थपड खाने के बाद उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो उस पर attack करने लगता है गोईन वहाँ से भाग दी थी और जैसे ही एक room में वो इंटर करके दरवाजा बंद करने की कोशिस करती है यहीं पर हमारा ये वरा एपिसोड खतम होता है आगे क्या होता है जानने के लिए मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में